Indore की युग पुरुष धाम संस्था में अब तक 5 बच्चों की मौत हो चुकी है। कलेक्टर ने बच्चों में इंफेक्शन की पुष्टि की है। कड़ी, दाल चावल से बनी खिचड़ी और दलिया खाने के बाद बच्चों की स्थिति बिगड़ी थी। इसके बाद दूसरे बच्चे की मौत हुई और यह आंकड़ा 5 मौतों तक पहुंच गया। युग पुरुष धाम अनाथ आश्रम में रह रहे बच्चों को कल इंफेक्शन के चलते उल्टी दस्ते हो रही थी। इसके बाद सभी को चाचा नेहरू अस्पताल में भर्ती कराया था। मामले में अभी तक 5 बच्चों की मौत हो गई। वहीं 2 दर्जन से अधिक बच्चे अभी भी जिंदगी और मौत से संघर्ष कर रहे हैं। हालांकि अस्पताल प्रबंधन सभी की स्थिति सामान्य होने की बात कह रहा है, लेकिन अभी भी कुछ कहा नहीं जा सकता। मामले में कलेक्टर आशीष सिंह ने बताया कि शॉर्ट पोस्टमार्टम रिपोर्ट में यह बात सामने आई है कि बच्चों की मौत रेस्पिरेटरी सिस्टम फेलियर से हुई है। बायोलॉजिकल रिपोर्ट आने में 7 दिन लगेंगे और विसरा रिपोर्ट आने में 3 से 4 दिन लगेंगे। उसके बाद ही मुख्य कारण सामने आएगा। मामले में उन्होंने कहा कि बच्चों में बीमारी के लक्षण अलग अलग तरह से प्रदर्शित हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि डॉक्टरों की टीम दिन रात यहां तैनात रहेगी। अब तक 4 राउंड में बच्चों की जांच की जा चुकी है। रात के खाने के पहले एक बार फिर जांच की जाएगी। खाने के बाद और फिर सोने के पहले बच्चों का परीक्षण किया जाएगा।
207 बच्चे रखे गए थे, क्या इतनी क्षमता है यहाँ पे रखने की बच्चों की?
देखिए, जो यहाँ पर 204 बच्चे रखे गए थे और जो स्पेस है उसको अलग अलग भागों में वो किया गया है, बांटा गया है। ऐसा क्षमता की अगर बात करें तो वो टेक्निकली वो पॉइंट देखना पड़ेगा और उस तरीके से अभी देखने का ना तो वक्त है ना हम लोगों ने उस तरीके से उस चीज़ की जांच करी है। अभी हमारा फोकस इस बात पर है कि जितने भी बच्चे उपचाररत हैं उनका उपचार अच्छे तरीके से हो जाए और प्लस जितने भी बच्चे यहाँ पर हैं अगर कोई भी छोटा मोटा भी लक्षण उनमें उस तरीके के दिखाई देता है तो उनको हॉस्पिटलाइज किया जाए।
कॉज क्या आया है? ब्लड में इंफेक्शन आया है, पानी में कुछ गड़बड़ आई है या खाने में?
देखिए, अभी सारे जो सैंपल्स जो हैं वो ले लिए गए हैं पानी के और खाने के, और चूंकि उनकी रिपोर्ट आने में समय लगता है तो वो रिपोर्ट कुछ जो केमिकल रिपोर्ट है वो कल तक आएगी, लेकिन जो बायोलॉजिकल रिपोर्ट है उसको आने में 6-7 दिन का समय लगता है।
मेन प्राइमरी जो इन्वेस्टिगेशन है उसमें
बाकी पीएम में ऐसा कुछ जिससे कि कारणों का पता लग सके ऐसा नहीं आया है। उसमें जो कार्डियो रेस्पिरेटरी फेलियर आया है, लेकिन वो जो शॉर्ट पीएम रिपोर्ट है उसमें आया है, जो विसरा कंजर्व किया गया है उसके आधार पर असली कारण पता चलेगा।
आप मजिस्ट्रेट जांच के आदेश दे रहे हैं इस पूरे मामले में? और आपने क्या
देखिए, इसमें एक हाई लेवल कमेटी हम लोगों ने बनाई है जिसमें कि मजिस्ट्रियल जांच भी है, गौरव बेनल की अध्यक्षता में बनाई गई है, लेकिन उसमें हम लोगों ने जो चाचा नेहरू की हेड हैं डॉक्टर मालपानी, उनको भी रखा है। इसके अलावा जेडी जो महिला बाल विकास है उनको रखा है, और इसके साथ साथ एक प्राइवेट जो बड़ी सीनियर पीडियाट्रिशियन है उनको भी रखा है, क्योंकि शासकीय के साथ साथ उसमें गैर शासकीय सदस्य भी हमें लगा कि रखने आवश्यक है, जिससे कि भविष्य में इन चीज़ों की पुनरावृत्ति ना हो, इसीलिए उनको भी रखा गया।
सर, करीब 5-7 घंटे पहले हमारी टीम यहाँ पहुंच गई थी, आप आ गए थे, डॉक्टर्स आ गए थे।
सर कितने बच्चे अभी?
ये आखिरी जो दिया डेटा तो क्या समझ नहीं पाए, क्या चेकअप नहीं हुआ था, बच्चे को देखा नहीं गया था, ये कैसे हुआ?
और देखिए, ऐसा नहीं है, इसमें चूँकि सभी जो बच्चे हैं वो MR हैं, जो मानसिक रूप से विकलांग हैं, और सभी के जो लक्षण हैं वो अलग अलग तरीके से प्रदर्शित हो रहे हैं। सारे डॉक्टर्स अभी भी मतलब लगभग 3 राउंड्स या 4 राउंड्स का अभी तक परीक्षण कर चुके हैं और हर राउंड में 1-2 बच्चा कोई ऐसा निकल रहा है जिससे कि लगता है कि उसको कोई इस तरीके का सिम्टम हो सकता है। क्योंकि वो कम्युनिकेट नहीं कर सकते हैं और उनके लक्षणों का इस तरीके से पूरी तरीके से पता नहीं चल रहा है, इसीलिए जैसे अगर किसी के हाथ या पैर का टेम्परेचर कुछ थोड़ा एबनॉर्मल लग रहा है या कुछ अन्य इस प्रकार के लक्षण अगर प्रदर्शित हो रहे हैं तो एहतियातन उनको हॉस्पिटलाइज किया जा रहा है। जो 12 बच्चे सुबह गए थे अस्पताल में वो पूरी तरीके से ठीक हैं। उसके बाद जब डॉक्टरों की टीम यहाँ पर आई, उन्होंने उसमें से 5 बच्चों को आइडेंटिफाई किया जो लगा कि जिनमें से कुछ को लक्षण प्रदर्शित हो रहे हैं, उन्हीं 5 बच्चों में से एक की डेथ हुई और एक बच्चा जिस समय सारी जांच की चीज़ें चल रही थी उस समय यहाँ पर उसकी डेथ हुई। उसके बाद में जो डॉक्टर्स ने जितने भी चरणों की यहाँ पर परीक्षण किया है उसमें से जितने भी बच्चे निकले हैं उनको अस्पताल भेजा गया है। कुल 30 बच्चे अभी उपचाररत हैं और इस लक्षणों को प्रदर्शित होने के बाद अगर हम लोग बात करें तो 4 बच्चों की मृत्यु हुई।
हैरत की बात है कि MY और जिला स्वास्थ्य विभाग की टीम तैनात रहने के दौरान ही 5वें बच्चे की मौत हो गई। 30 बच्चों की हालत भी चिंताजनक है। मामले में कलेक्टर ने कहा कि पूरी रात डॉक्टर की टीम तैनात रहेगी। संस्था के पानी और खाने का इस्तेमाल नहीं होगा। जांच के बाद ही यहां पर खाना और पानी दिया जा सकेगा। वहीं कलेक्टर ने इस पूरे मामले में मजिस्ट्रियल जांच के आदेश दिए हैं। इसके साथ ही कमेटी बनाई गई है, जिसमें SDM गौरव बेनल, चाचा नेहरू अस्पताल की अधीक्षक प्रीति मालपानी व अन्य अधिकारी इस पूरे मामले में जांच करेंगे। वहीं SDM पर कार्रवाई को लेकर कलेक्टर ने कहा कि वीडियो और फोटो के आधार पर SDM पर कार्रवाई की गई है। कोई भी प्रशासनिक अधिकारी को ऐसे समय में संवेदनशील होना चाहिए। इंदौर से राजीव टाइम्स की रिपोर्ट।
जी नहीं, यहाँ पर जो किचन है उसी में खाना बना था और जो उनको खिलाया गया है, जो भी वहाँ पर मौजूद था जितना भी खाद्य पदार्थ उन सभी का सैंपल हमारे द्वारा लिया गया है और सैंपल्स प्राइवेट लैब भी भेजे गए हैं और इसके अलावा भोपाल में शासकीय लैब भी भेजे।
कलेक्टर साहब, परसों डेथ हुई पहली, कल 2 डेथ हुई, फिर अभी हुई। तो जब पहली डेथ हुई तो क्या संस्था की लाइबिलिटीज नहीं थी कि उसी समय आपको इन्फॉर्म करती या उसी समय बाल विकास महिला के मतलब उनको बताती? क्या ये उनकी प्राइमरी फॉल्ट नहीं है कलेक्टर साहब?
देखिए, जो पहली डेथ परसों की है वो उस समय तक अन्य बच्चों में किसी में भी लक्षण प्रदर्शित नहीं हुए थे और ये जो लक्षण उल्टी और
पर डेथ तो हुई थी ना, एक आश्रम में डेथ हुई थी, एक संस्था में डेथ हुई थी, तो ये बताना तो था ना सर।
जी हाँ, निश्चित रूप से उसकी रिपोर्ट जो करना वो अनिवार्य है।
सर 30 तारीख को जो डेथ हुई थी उसको मिलाकर और आज की डेथ मिलाकर चार है या 5?
जी नहीं, जो 30 तारीख की डेथ है अगर उसको मिला दिया जाए तो 5 टोटल डेथ्स हैं। लेकिन जो अब से लक्षण प्रदर्शित हुए हैं, कल से जो लक्षण प्रदर्शित हुए हैं, उन जो ये इन्फेक्शन है जिसका हम लोग पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं, उस इन्फेक्शन से 4 डेथ्स होना प्रथम दृष्टया प्रमाणित हो रही हैं। एक जो डेथ 30 तारीख को हुई है उस समय उस बच्चे में या फिर अन्य बच्चों में ये लक्षण उस समय प्रदर्शित नहीं हो रहे।
सर एसडीएम बड़कुल पे किस तरह की कार्रवाई की गई है आपके द्वारा?
देखिए, निश्चित रूप से जो वीडियो और फोटो देखने में आया था, निश्चित रूप से जितने भी शासकीय कर्मचारी हैं उनको संवेदनशील होना चाहिए और ख़ासतौर पर ऐसे मौक़ों पे संवेदनशीलता हाव भाव में भी प्रदर्शित होनी चाहिए और प्लस काम में भी प्रदर्शित होनी चाहिए। इसलिए चूँकि वो वीडियो और फोटो देखने के बाद में उनको तत्काल निर्वाचन कार्यालय में अटैच किया गया।
Thank you sir.
sir पांचों जो डेथ हुई उसमें पांचों में आप कॉमन चीज़ें क्या क्या देखते हैं, इन the sense कि उनकी जो कोलैप्स जो है उसका कोई पैटर्न, या जो उन्होंने खाना खाया, क्या पांचों ने एक ही खाना खाया या फिर उनको?
देखिए, 5 में 4 का जो पैटर्न है वो अलग है और एक का पैटर्न अलग है। जो एक 30 तारीख को डेथ हुई थी वो फिट्स आने के बाद में और बिना जो उल्टी या दस्त किए हुए उसकी डेथ हुई थी। बाकी के जो 4 हैं उनमें उल्टी दस्त जैसी लक्षण पहले दिखे और उसके बाद उनकी डेथ हुई है।
सर इसको एक रेयर कह सकते हैं डेथ, इतना मतलब अगर टाइमली अगर ट्रीटमेंट मिल जाए इस प्रकार के सीजर्स में तो शायद जान नहीं जाती मोस्टली केसेस में, 99 केसेस में। तो क्या एक नेग्लिजेंस इस पार्ट से है कि उनको टाइमली ट्रीटमेंट नहीं मिल गया, अदरवाइज सीजर के केसेस में भी शायद जान बच सकती थी, क्या आप देखते हैं?
देखिए, ये इसके लिए जो एक कमेटी हम लोगों ने बनाई है उनके द्वारा जांच करी जाएगी और किस समय से लक्षण प्रदर्शित चालू हुए, उसके बाद क्या क्या हुआ, एक विस्तृत रिपोर्ट आने के बाद इन सब चीज़ों के बारे में कहा जा सकता है।
Virus attack तो नहीं है सर?
लेकिन अभी फ़िलहाल हम लोगों ने लगभग 4 राउंड की मेडिकल परीक्षण करा लिया है और हमको जितना भी थोड़ा बहुत भी, चूँकि बच्चे कम्युनिकेट नहीं सभी कर पा रहे हैं, तो अगर कहीं से भी हल्की फुल्की एबनॉर्मेलिटी दिखी है तो हमने उनको सभी को हॉस्पिटलाइज किया है और 30 बच्चे अभी उपचाररत हैं।
सर संस्था पर कोई प्रशासक या इस तरह की कोई मॉनिटरिंग अभी प्रशासन की रखी है हमने?
सर एक आखिरी सवाल सर एक आखिरी।
जी हाँ, निश्चित रूप से आज हमने पूरी रात के लिए भी एक डॉक्टर्स की टीम लगाई है और कल के लिए भी डॉक्टर्स की टीम हमने लगा रखी है। प्रशासनिक अधिकारी भी कम से कम कल शाम तक यहाँ पर रहेंगे, मौजूद रहेंगे। प्लस चूँकि यहाँ पर कोई भी खाने या पीने की चीज़ में भी इन्फेक्शन हो सकता है, इसीलिए एहतियातन अभी यहाँ के किचन में कोई भी पानी या जो खाने की चीज़ है उसको यहाँ पर यूज़ नहीं किया जाएगा, बाहर से ही अभी।